हेलो गाइज, ये है YG Law और आज हम पढ़ेंगे सेंट्रल adoption रिसोर्स अथॉरिटी के बारे में। देखो, adoption के मैंने दो वीडियो ऑलरेडी बना दिए हैं, तीसरा इसलिए बना दिया क्योंकि CARA guidelines, central adoption resource authority, CARA, अगर आप कॉलेज में पढ़ रहे हो और family law पढ़ रहे हो और adoption कोर्स में है तो CARA guidelines भी होंगी, तो कारा भी इंपॉर्टेंट है, तो वो पढ़ा देता हूँ मैं। और Inter Country Adoption थोड़ा सा बता दूंगा, और एक नया कॉन्सेप्ट आया Step-Parent Adoption, वो भी हल्का सा मैं आपको समझा दूंगा कि होता क्या है। तो CARA guidelines की बात करें उससे पहले अपने को देखना कारा क्या है। कारा एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो ministry of women and child and development के अंडर में आती है। ये नोडल बॉडी है adoption रिलेटेड और ये सारे adoption को मॉनिटर, रेगुलेट और सब करती है, ठीक है। इन कंट्री adoption भी और Inter Country Adoption भी। मेजरली कारा प्रेफर करती है कि इन कंट्री adoption हो, लेकिन इन कंट्री अगर कोई बच्चा नहीं मिल रहा है तो Inter Country Adoption के भी प्रोविजंस हैं। हेग कन्वेंशन और Inter Country Adoption 1993 का कन्वेंशन है जो इंडिया ने रेटिफाई किया था 2003 में। इस कन्वेंशन के अंडर में भी कारा मेन बॉडी है, सेंट्रल अथॉरिटी है Inter Country Adoption के लिए, ठीक है। तो ये बेसिक नॉलेज है कारा की। अब बात करते हैं CARA guidelines. अगर कारा की सारी गाइडलाइंस के एकदम जिस्ट, एकदम सार निकाल के मैं आपको बताऊँ ना, तो ये सारे पॉइंट्स आएंगे, तो ये सब आप एक बार पढ़ लो तो आपका मेजर मेजर ऊपर ऊपर से हो जाएगा कारा क्या बात करता है। कारा की गाइडलाइंस के हिसाब से एक मैरिड कपल, एक सिंगल मेल या एक सिंगल फीमेल, भले वो अनमैरिड हो, मतलब शादी हुई नहीं हो, या फिर आपका पति या पत्नी मर गई हो, या फिर आप लीगली डिवोर्स हो, आप एक बच्चा अडॉप्ट कर सकते हो कारा के थ्रू, 18 साल तक का बच्चा। एक सिंगल मेल, मतलब आप आदमी हो, सिंगल आदमी हो, शादी वादी आपकी नहीं हुई है, तो आप सिर्फ एक मेल चाइल्ड ही अडॉप्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आप एक फीमेल हो सिंगल, तो आप फीमेल चाइल्ड भी अडॉप्ट कर सकते हो और मेल चाइल्ड भी अडॉप्ट कर सकते हो। मिनिमम एज डिफरेंस जो चाइल्ड और उसका पेरेंट है उसके बीच में 25 साल होना चाहिए। मान लो आप सिंगल हो, ठीक है, आपकी एज है 32 साल, तो आप 7 साल से ज़्यादा बड़ा बच्चा अडॉप्ट नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि आप खुद 19 के हुए और आपने 14 साल का बच्चा अडॉप्ट कर लिया। आपको आपका एक बच्चा अडॉप्ट कर रहे हो, भाई अडॉप्ट नहीं कर रहे हो आप, ब्रो नहीं चाहिए आपको, ठीक है, आपको बच्चा चाहिए, तो 25 साल का डिफरेंस होना चाहिए। अब ये हो गया मिनिमम एज डिफरेंस, ठीक है, लेकिन मैक्सिमम एज भी एक है। मैक्सिमम कंपोजिट एज क्या होती है कि जैसे ये हस्बैंड है और ये वाइफ है, तो इन दोनों की एज मिला के जो एज आएगी वो होगी मैक्सिमम कंपोजिट एज। तो ये बोलता है कि अगर 90 साल से ऊपर है कंपोजिट एज, ठीक है, 90 साल से ऊपर है तो आप 4 साल से ऊपर का बच्चा अडॉप्ट कर सकते हो। मतलब 90 साल तक कंपोजिट एज होगी सिंगल पेरेंट की 45 साल, तो आप 4 साल तक का बच्चा अडॉप्ट कर सकते हो। अगर आपकी कंपोजिट एज 91 हो गई, मान लो हस्बैंड हो गया 91 के लिए कितना, 46 का, और ये है 45 की, ठीक है, तो इन दोनों की कंपोजिट एज हो गई 91। तो अब ये 4 से 8 साल तक का बच्चा अडॉप्ट कर सकते हैं, क्योंकि 100 साल तक की लिमिट में दिया है 4 से 8। तो 90 साल से अगर कम है तो 4 साल का बच्चा अडॉप्ट कर सकते हो, 100 साल, 90 से 100 साल के बीच में तो 4 से 8 साल का बच्चा अडॉप्ट कर सकते हो, और 100 से 110 साल की उम्र है तो 8 से 18 साल का बच्चा अडॉप्ट कर सकते हो। समझ गए?
जो पेरेंट होता है उसको रजिस्टर करना पड़ता है कारा adoption सिस्टम केयरिंग्स में, ठीक है, और अपने डॉक्यूमेंट वगैरह उधर अपलोड करने पड़ते हैं। वहाँ रजिस्टर वगैरह सब कर लिया, उसके बाद पेरेंट चार प्रेफरेंस बता सकता है। वो एज ऑफ चाइल्ड की प्रेफरेंस ले सकता है, जेंडर ले सकता है, ठीक है, स्टेट कहाँ से अडॉप्ट करना है, राजस्थान, महाराष्ट्र, जहाँ से भी आपको अडॉप्ट करना है, और किस तरह का बच्चा अडॉप्ट करना है, स्पेशल नीड्स बच्चा अडॉप्ट करना है, दो भाई बहन साथ में अडॉप्ट करने हैं, भाई भाई साथ में अडॉप्ट करना है, या सिंगल नॉर्मल बच्चा अडॉप्ट करना है। एज में आप ये कैटेगरी, सारी एज की कैटेगरीज हैं, इनमें से कुछ भी बता सकते हो। जीरो से दो साल का बच्चा, दो से चार साल का बच्चा, लड़की हो लड़का हो, कोई दूसरा जेंडर हो, स्टेट कौन सा हो, ठीक है। उसके बाद स्पेशलाइज्ड adoption एजेंसी SAAA वो आपके घर आएगी और होम स्टडी करेगी। मतलब आपने सही से अपना घर वर रख रखा है ना, आप ऐसे ही तो नहीं हो फटीचर बच्चा, मतलब खुद के खाने के लाले पड़ रहे हैं और बच्चा अडॉप्ट करना है, ऐसा नहीं होना चाहिए। मतलब आपका ठीक ठाक होना चाहिए लिविंग स्टैंडर्ड, वो होम स्टडी में होगा। और होम स्टडी के बाद ही आपको बच्चे की प्रोफाइल्स दी जाएंगी जिनमें से आपको सेलेक्ट करना है कि आपको किसको अडॉप्ट करना है। आपको तीन बच्चों तक की प्रोफाइल ऑफर की जा सकती है, ठीक है, उसमें से फिर आपको अपनी प्रेफरेंसेस बतानी है। जो आपको प्रोफाइल्स दी जाएंगी उसमें बच्चे की पूरी मेडिकल हिस्ट्री होगी और उसकी पूरी प्रोफाइल होगी, ठीक है, जितने डिटेल्स हो सकते हैं वो सब डिटेल्स उस प्रोफाइल में होंगे। वो प्रोफाइल लेने के बाद आप अपना बच्चा रिजर्व कर सकते हो या नहीं रिजर्व कर सकते हो, आपका खुद का चॉइस है। अड़तालीस घंटे मिलेंगे आपको, ठीक है, रिजर्व करने के लिए। आपने अपना बच्चा रिजर्व कर लिया, उसके बाद आप बीस दिन मिलेंगे आपको एक्सेप्ट करने के लिए उस बच्चे को adoption के लिए। लेकिन अगर आपने रिजर्व करने के बाद एक्सेप्ट नहीं करा तो जो वेट लिस्ट है adoption की उसमें आप सबसे नीचे ट्रांसफ़र कर दिए जाओगे, ठीक है। तो ऐसे ही लाइटली नहीं ले कोई इस प्रोसेस को। तो इसमें यह है कि आप रिजर्व कर रहे हो बच्चा तो you should have good intention of adoption, और बीस दिन में आपको अडॉप्ट करने के लिए उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अगर आपने नहीं किया तो आप वेट लिस्ट में लास्ट पहुंच जाओगे सीधा, और फिर वापस आपको वेट करना पड़ेगा। और जो आपको तीन प्रोफाइल दी जाएंगी ना, वो तीन प्रोफाइल में से भी आपको एक ना एक बच्चा रिजर्व करना पड़ेगा। अगर आपने नहीं करा तो आपको वापस वेट लिस्ट के बॉटम पे रेलीगेट कर दिया जाएगा। अगर मान लो आपका वेट लिस्ट वाला ये प्रोसेस चलता रहा चलता रहा और तीन साल हो गए आपको, ठीक है, तो तीन साल बाद आपकी होम स्टडी दोबारा होएगी, ठीक है, और छियालीस हज़ार रुपये आपको देने पड़ेंगे ऐसे को। अब ये छियालीस हज़ार तो मतलब है कभी का फिगर, लेकिन चेंज होता रहता होगा, क्या पता है, छियालीस हज़ार भूल जाओ, तो आपको पैसे वापस देने पड़ेंगे ऐसे को, स्पेशलाइज्ड adoption एजेंसी को। ये छियालीस हज़ार रुपया जो भी फीस है वो किस चीज़ की होगी, वो होम स्टडी की होगी, लीगल सर्विसेज की होगी, ठीक है, और वो सब जो बाकी बच्चों के खर्चे होते हैं वगैरह वगैरह, मतलब पूरे प्रोसेस के वो आपको पैसे देने पड़ेंगे। तो ये बेसिकली कारा का प्रोसेस है, कैसे आप adoption करते हो, ठीक है। अब इसके बाद बात आती है Inter Country Adoption कारा से पहले, ठीक है। अभी तो कारा डील करता है Inter Country Adoption, उनकी अलग गाइडलाइंस है, वो उतनी डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। लेकिन Inter Country Adoption कारा से पहले क्या सीन था? कारा से पहले क्या लॉ में कोई प्रोविजन नहीं था, और कारा भी काफ़ी लेट आया, टू थाउजेंड थ्री के बाद ही आया, ठीक है। तो कैसे Inter Country Adoption का क्या सीन था उससे पहले? अब ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसमें एक दो इंपॉर्टेंट केस लॉ हैं, वो कई बार एग्जाम में आ जाते हैं, तो वो केस लॉज के आपको नाम पता होना चाहिए और बेसिकली पता होना चाहिए उन केसेस में क्या हुआ है। पहला है In Re Rasiklal Chaganlal Mehta. आपको पता है In Re क्या होता है? कई केसेस हमने देखा होगा, ये In Re मतलब ऐसे नहीं है कि इन एक्स वर्सेस वाई, ये In Re पूरा साथ में है। In Re का मतलब होता है जब दूसरी पार्टी अननोन होती है या दूसरी पार्टी कोई पार्टी होती नहीं है स्पेसिफिक, तो In Re केस बोलते हैं उसको। In Re Rasiklal Chaganlal Mehta case है, ये गुजरात का केस है, गुजरात हाईकोर्ट का 1982 का केस है। इस केस में कोर्ट ने हेल्ड किया था। इसमें क्या था, जर्मन कपल था एक, ठीक है, वो इंडिया आया और वो हिंदू बन गए। क्यों? क्योंकि हिंदू adoption मेंटेनेंस एक्ट में आप हिंदू होने चाहिए अडॉप्ट करने के लिए, तो उन्होंने बोला हम हिंदू भी बन गए। तो उनको हिंदू बनने के बाद भी काफ़ी दिक्कतें दिक्कतें हुई, क्वेश्चन उठे कि उनका adoption लीगल है कि नहीं है। तो इसमें कोर्ट ने बताया कि लीगल adoption कब कर सकते हो आप, ठीक है, दूसरी कंट्री के लोग आगे कब कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो कि अगर आप सेक्शन नाइन फोर में H A M A Hindu adoption maintenance act में अडॉप्ट कर रहे हो तो आपका जो adoption है वो लीगली वैलिड होना चाहिए इस कंट्री में भी और जिस कंट्री से आप हो उस कंट्री में भी, तभी वो अडॉप्ट आप कर सकते हो। दूसरी चीज़, अडॉप्टिव पेरेंट है उनको सारे रिक्वायरमेंट फुलफिल करने पड़ेंगे adoption के, उनकी कंट्री के भी और अपनी कंट्री के भी, ठीक है। और अपनी कंट्री में अप्रोप्रिएट अथॉरिटी से उनको परमिशन लेनी पड़ेगी और उनको अश्योर करना पड़ेगा कि उस बच्चे को इमिग्रेशन में दिक्कतें नहीं आए और नेशनैलिटी उस देश के लेने में दिक्कत नहीं आए। मतलब ऐसा नहीं कि आप यूएसए से आए इंडिया और आपने बच्चा अडॉप्ट कर लिया और आप यूएसए गए और फिर वहाँ पे उस बच्चे को यूएसए की नेशनैलिटी नहीं मिली, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये बेसिक एक केस है जिसमें थोड़ा बहुत गाइडलाइंस दी गई थी adoption की, क्योंकि कारा तो था ही नहीं ना तब, बहुत पुरानी बात है। तो ये एक इंपॉर्टेंट केस है। इसके बाद और एक इंपॉर्टेंट केस है, वो है Lakshmi Kant versus Union of India. ये 1984 का सुप्रीम कोर्ट का केस है। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी डिटेल गाइडलाइंस दी थी और गाइडलाइंस में नहीं जाएंगे, मैं तो बस आपको बता रहा हूँ कि गाइडलाइंस दी थी बहुत सारी, जिसमें सेफगार्ड बताए थे बहुत सारे फॉरेन Inter Country Adoption के। अब ये केस किस रिगार्ड में था? ये केस बेसिकली एक लेटर से इनिशिएट हुआ था। एक लॉयर ने सुप्रीम कोर्ट को लेटर लिखा था, उस लेटर को पिटीशन माना गया था। वो लेटर किस बारे में था? वो लेटर था कि एक the mail करके मैगजीन या अखबार जो भी है लंदन का, उसमें पब्लिश हुई थी एक रिपोर्ट जिसमें बताया गया था कि इंडिया से बहुत सारे बच्चे ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं कैलकाटा के स्लम से यूएसए में, ठीक है। तो मतलब एक तरह से ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गई। तो सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्टिव और गाइडलाइंस दिए थे कि ताकि ये वाली जो चीज़ है ना ये बंद हो सके, ठीक है। और फॉरेन adoption के लिए थोड़ी और गाइडलाइन दी थी गार्जियन ऑफ वार्ड्स एक्ट 1890 में। तो ये दो केस Inter Country Adoption से रिलेटेड हैं, तो मैंने आपको बता दी। Inter Country Adoption कारा डील करता है, अपन डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब हर इतना मतलब एग्जाम में इतना डिटेल में आता नहीं है। Adoption पूछ लेते हैं तो उसके बाद कारा पूछ लेते हैं, कारा के बाद इंटर कंट्री के केस पूछ लेंगे तो एक दो एमसीक्यू में शायद, लेकिन इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता टाइम वेस्ट होएगा अभी पढ़ना। उसके बाद एक नया कॉन्सेप्ट आया Step-Parent Adoption. अब ये कॉन्सेप्ट समझ लो सिर्फ, ये कॉन्सेप्ट में क्या है, मान लो ये एक औरत है, ठीक है, और ये इसका पति है, ठीक है। अब ये फीमेल है मेल है, इन दोनों की शादी हो गई, ठीक है, इन दोनों की शादी हो गई। उस शादी के दो साल बाद पति मर गया, ठीक है, और इनकी शादी से इनको एक बच्चा था।
अब इस औरत ने दोबारा शादी कर ली, ठीक है, एक नए आदमी से। अब ये नया आदमी जो है ये इस बच्चे का स्टेप फादर होगा, फादर नहीं होगा, ये मैंने आपको पहले बताया था पुराने वीडियोस में। ये इसका स्टेप फादर होगा और रियल फादर नहीं होगा, रियल फादर एमी होगा। या मान लो ये पति मरा नहीं है, इस पति ने डिवोर्स दे दिया, ठीक है, ये पति जिंदा और डिवोर्स दे दिया और नई शादी कर ली, तो भी ये स्टेप फादर ही होगा। तो Step-Parent Adoption ये है कि ये जो नया बंदा है ना, ये जो नया आदमी है, ये नया आदमी इसका स्टेप नहीं फादर बन जाएगा, मतलब ये अडॉप्ट कर लेगा अपने बच्चे के से राइट्स उसको मिल जाएंगे, और ये जो पुराना वाला आदमी है इससे राइट्स चले जाएंगे, ये इससे सारे टाइज टूट जाएंगे। adoption में अपन ने क्या पढ़ा था कि मान लो एक बच्चा है, ठीक है, ये फैमिली ए से फैमिली बी में जाता है, ठीक है, तो ये फैमिली ए के सारे टाइज टूट जाते हैं और फैमिली बी से नए टाइज बन जाते हैं। तो ये सेम कॉन्सेप्ट इधर लगाओ आप कि एक हस्बैंड और एक वाइफ है, इन दोनों में से मान लो कोई भी हस्बैंड वाइफ, जरूरी नहीं हस्बैंड ही, मान लो वाइफ, ठीक है, या तो इसका डिवोर्स हो गया, ठीक है, या फिर ये मर गई या कुछ हो गया जो भी, और इनसे इनका एक चाइल्ड था, और फिर उसके बाद इन दोनों में से किसी ने वापस दूसरी शादी कर ली, ठीक है, ये नई वाइफ आ गई, तो ये जो नई वाइफ है ये इस चाइल्ड की स्टेप मदर होगी, ठीक है। तो ये Step-Parent Adoption का जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस के बाद जो ये नई वाली स्टेप मदर है ना, ये इसकी मदर बन जाएगी, और जो पुरानी वाली वाइफ थी ना, अगर मान लो डिवोर्स हुआ, मर गई तो, तो वैसे मरी गई, अगर डिवोर्स हुआ है तो इससे सारे टाइज टूट जाएंगे। तो ये होता है Step-Parent Adoption. ये बस कंसेप्चुअल क्लैरिटी का एक नया कॉन्सेप्ट आया कारा की गाइडलाइंस में थोड़ा, तो ये मैंने आपको एक बता दिया। तो गाइज ये हो गया हमारा CARA guidelines कंप्लीट। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करो। इसके बाद अपन चालू करेंगे सक्सेशन और इनहेरिटेंस और शायद एक्नॉलेजमेंट भी, तो यहाँ पे प्लेलिस्ट आ जाएगी, देख लेना, और लाइक मार दो यार, और कमेंट कर दो अच्छा लगा तो, और बाय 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 बाय।